bluetooth speaker खराब समझकर फेंकना मत, यह ट्रिक आप लोगों को कोई नहीं बताएगा। जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक खराब bluetooth speaker है जिसे हम इसे ओपन करने वाले हैं और ये खराब समझ के फेंक दिए थे, यानी इसको एकदम कबाड़े में फेंक दिए थे। अब चलिए यहाँ से हम जाली को ओपन करेंगे, उसके बाद इसमें चार स्क्रू लगे रहते हैं, चारों स्क्रू को खोलेंगे और इसे आप लोगों को चालू करके दिखाएंगे। यह काफ़ी जुगाड़ से बनाया गया था, इसको मैं पहले ही देख लिया था, ग्लू गन से चिपकाया गया था। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले हम स्क्रू को खोल लेंगे। खोलने के बाद आप लोग देख सकते हैं इसके अंदर कितने जुगाड़ से फिट किया गया है ब्लूटूथ मॉड्यूलर को। अब यहाँ से इसके ऊपर से हम इस तरह इसके कवर को हटा देते हैं। कवर को हटाने के बाद अब जो हम स्पीकर को निकालेंगे। सबसे पहले जो ब्लूटूथ मॉड्यूल है इसे हम निकालेंगे। अब मॉड्यूल को यहाँ से जो ग्लू गन से चिपकाया गया है काट के, इसे हम निकालेंगे। तो चलिए अब ग्लू गन को यहाँ से हम इस तरह नोच लेते हैं। ग्लू गन एक अच्छी चीज़ होती है जो किट को ख़राब नहीं करती है। आप कहीं पर भी इसे चिपका सकते हैं। आप इसको कहीं पर भी चिपकाएंगे, आपका आईसी या फिर आपका जो है चार्जिंग पिन जैक जिसको बोलते हैं, ये जो चीज़ें होती हैं या आपका जो है कहीं पर भी आप चिपका देंगे ग्लू गन से तो वो ख़राब नहीं करती है। चलिए काफ़ी मुश्किल से ये यहाँ से निकल रहा है, काफ़ी अच्छे तरह से चिपकाया गया है। और इसे चिपका के हम देखते हैं कि इसके अंदर क्या खराबी है, इसको क्यों फेंक दिया गया था, जो हम आप लोगों को रिपेयरिंग करके बताएंगे। देखिए जो ब्लूटूथ मॉड्यूलर होता है वो काफ़ी अलग-अलग कंपनियों का आता है। जैसे कि आप देख सकते हैं किसी भी कंपनी का अगर है उसकी रिपेयरिंग एक ही तरह होगी। जिस तरह आप एक ब्लूटूथ की रिपेयरिंग करना जान जाएंगे तो सारे ब्लूटूथ रिपेयरिंग करना आपको आ जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉक्स में से हम निकाल दिए और इसके बाद यहाँ पर देखिए वायर को ऊपर भी चिपकाया गया है ग्लू गन से। तो चलिए सारे वायर को हम पहले निकाल लेते हैं। और देखिए बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं है। और यहाँ बैटरी वाली बैटरी, यहाँ स्पीकर को साफ कर लेते हैं। अब साफ करने के बाद अब यहाँ पर देखेंगे हम बैटरी को अलग करेंगे और इस तरह बैटरी को छुड़ा लेंगे अच्छे तरह से। देखेंगे कहीं हमारा वायर ब्रेक या कट गया या कहीं से छूटा तो नहीं है। तो अच्छे तरह से हम पहले साफ सफाई कर लेंगे। क्या होता है कभी-कभी साफ सफाई करने से ब्लूटूथ मॉड्यूलर को साफ उफ करने से अच्छे तरह से फिर वापस चलने लगता है। तो शायद यहाँ पर हम बैटरी में देख लेते हैं कहीं से कार्बन या कुछ भी नहीं दिक्कत है। तो यहाँ पर बैटरी सही है, बढ़िया से इसका अंदर ज्वाइंट है। अभी इसका हम यहाँ पर स्टिकर को भी उचाल लेते हैं। तो इस तरह हम चेक कर लेंगे। अब यहाँ से हम जो है एक बार स्पीकर को चेक करके देखेंगे। स्पीकर को चेक करके अच्छे तरह से देखेंगे। यहाँ पर हमारे स्पीकर में कोई दिक्कत नहीं है। अब हम जो ब्लूटूथ मॉडल का यहाँ पर देखिए तीन बटन दी गई है और इसके बाद यहाँ पर जैक है। ब्लूटूथ ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पर दिया गया। जब भी ब्लूटूथ आईसी जो होती है, जो स्पीकर आईसी होती है, ठीक उसके सामने आईसी होती है और वो आईसी कभी-कभी ख़राब हो जाती है। आईसी क्यों ख़राब होती है? आप ब्लूटूथ को जब गाना बजाते समय अगर आप तेज़ करते हैं तो देखिए बैटरी तो ऑन है, यहाँ से हमने ऑन किया तो बैटरी ऑन है, तो अब ये जो है कभी गाना को तेज़ करने से वो आईसी चली जाती है। तो अभी यहाँ पर देख सकते हैं ब्लूटूथ हमने ऑन किया तो अरे वायर को अच्छे तरह से हम यहाँ पर चेक कर लेंगे, कोई वायर हमारा छूटा नहीं है या कहीं पर बार-बार स्विच को ऑन ऑफ करने से स्विच ख़राब तो नहीं हो गया है, क्योंकि स्विच अगर ख़राब हो गया तो रिपेयरिंग हो सकती है। अगर आईसी चली गई है तो इसकी रिपेयरिंग हम नहीं कर सकते हैं। स्पीकर को एक बार चेक कर लेंगे कहीं हमारा स्पीकर तो नहीं ख़राब हो गया है या उड़ गया है। तो ये सारी चीज़ों को हम एक बार आगे पीछे करके ऊपर नीचे करके सारे तरह से हम चेक कर लेंगे, समझ लेंगे कि ये जो ब्लूटूथ मॉडुलर है इसे स्पीकर को एकदम फेंक दिया गया था, भंगार में फेंक दिया गया था। अभी इसे हम बनाएंगे और इसे हम चालू करके आप लोगों को दिखाएंगे। यहाँ पर तो यहाँ से जो वायर को चिपकाया गया है वहाँ पर भी सब वायर को अलग-अलग करके अच्छे तरह से इसे देख लेंगे। तो यहाँ पर कोई कमी तो हमें नहीं महसूस हो रही है। इसे एक बार जो है हम देख लेते हैं और उसके बाद इसे हम मोबाइल में कनेक्ट करेंगे। इस मोबाइल से इसे ब्लूटूथ को कनेक्ट करके अब यहाँ पर जो है हम आप लोगों को गाना चालू करके दिखाएंगे। शायद ये जो है ब्लूटूथ मॉडुलर ये सही है, इसे साफ सिर्फ साफ कर दिया गया अच्छे तरह से और इसको जुगाड़ से बनाया गया। देखिए सारे वायर को पीछे से जोड़ा गया है और ये एक ही स्पीकर के लिए बना है, लेकिन इसमें अदर मतलब एक स्पीकर के लिए और दिया हुआ तो इसमें वो दूसरा स्पीकर जोड़ दिया गया है। तो आप इस तरह देख सकते हैं। अभी इसे जो है यहाँ पर मोबाइल में हम कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ B T zero zero nine C. अब यहाँ पर इसे कनेक्ट कर लेंगे तो ये अभी कनेक्ट हो गया। अब इसे जो है हम यहाँ पर इसमें गाना बजाएंगे। इसे थोड़ा साइड में कर लेते हैं। साइड में करने के बाद अब जो हम यूट्यूब में चलते हैं। अब यूट्यूब में जैसे जाएंगे, यहाँ से कोई एक गाना सर्च मारेंगे, सॉन्ग।
यहाँ पर आवाज़ जो है अच्छी तरह से क्लीन साफ नहीं आ रही है, लेकिन यह दोनों सही है, ब्लूटूथ भी सही है और स्पीकर भी सही है। यहाँ पर बैटरी डाउन होने की वजह से जो है यहाँ पर अच्छे तरह से आवाज़ बराबर कट कट के आ रही है। अगर एक बार आप इसे अच्छे तरह से क्लीन करके और बैटरी को चार्ज करके लगाएंगे, या इसमें चार्जर जैक लगा हुआ है उसमें आप जो है आपके घर पे जो मोबाइल मोबाइल का जो चार्जर होता है उससे कनेक्ट करके अगर इसे चलाएंगे तभी ये सही तरीके से चलेगा। जैसे कि बैटरी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सोल्डिंग की गई है, बस बैटरी चार्ज नहीं है और स्पीकर का वायर कहीं पर भी छूटा नहीं है। अच्छे तरह से यहाँ पर चेक कर लिया गया है और यह अच्छे तरह से कंप्लीट हो गया। अगर आपको अपने स्पीकर ब्लूटूथ को इसी तरह चेक करना है तो चेक कर सकते हैं किसी बैटरी से। तो ये दोस्तों वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में।